हेलो गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPAG 174 सतत विकास के चैप्टर नंबर 7 या आप इसे कह सकते हैं यूनिट नंबर जो आपकी 7 रहेगी, इसको हम देखेंगे। इसमें जो हमारा मेन मेन जो पॉइंट रहेगा, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आता भी है, जैसे 7.3 क्या रहेगा, जलवायु परिवर्तन और अर्थ और प्रभाव, यानी जलवायु परिवर्तन क्या होता है, इसका अर्थ क्या है और इसका प्रभाव क्या पड़ा है, यानी क्लाइमेट चेंज की परिभाषा भी पूछ सकते हैं, या तो बताइए, या क्लाइमेट चेंज का क्या-क्या प्रभाव पड़ा है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट हमारा रहेगा 7.4 सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियों के सिद्धांत, यानी सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियां क्या होती हैं, इनके सिद्धांत क्या हैं, उसको बताना पड़ेगा। और लास्ट का हमारा जो रहेगा 7.5 रहेगा विकास, सततता और जलवायु परिवर्तन के बीच क्या संबंध है, यानी डेवलपमेंट और जलवायु परिवर्तन के बीच क्या संबंध है, इनको भी हम देखेंगे। ये तीन पॉइंट क्या रहेगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इनको आप ज़रूर करके जाइएगा ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स या ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आप अपने एग्जाम में कर सकें। चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा रहेगा, यहाँ पर हम देखेंगे जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है भाई, ये क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, देखिए जलवायु परिवर्तन अर्थ और प्रभाव। देखिए पृथ्वी के जलवायु में परिवर्तन और इसके प्रति-, प्रतिकूल प्रभाव मानव जाति की एक सामान्य चिंता है। यानी पृथ्वी पर भैया जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है या जिन्हें हम कहते हैं क्लाइमेट चेंज हो रहा है, यह मानव जाति की, इंसानों की सबसे बड़ी चिंता बनी हुई। यानी हमारा जो क्लाइमेट बदल रहा है, जो हमारा जलवायु परिवर्तन हो रहा है, यह हम सबके लिए गंभीर समस्या बनी हुई। जलवायु परिवर्तन एक वैश्विक चुनौती है। जो जलवायु परिवर्तन है वो किसी एक देश की, दो देश की समस्या नहीं, बल्कि संपूर्ण देश के लिए चुनौती है या कह सकते हैं कि मुश्किल का सामना है। जलवायु परिवर्तन 1970 से 80 के दशक के पश्चात से वैश्विक वार्षिक औसत तापमान में तेजी से रुझान में वैश्विक मुद्दे में सामने आया। देखो जलवायु परिवर्तन से क्या रहा, देखो क्या कह रहे हैं कि जलवायु परिवर्तन में अगर देखें तो 1970 और 80 के दशक क्या रहा कि हमारा जो धरती है, धरती का जो टेम्परेचर है वो दिन प्रतिदिन क्या हो रहा है, गर्म होता जा रहा है। आप लोग भी देखते होंगे, आप अगर मैं आपको बताऊं, आपने पहले सुना होगा अपने मम्मी से, पापा से, दादा से, दादी से सुना होगा कि बोलते होंगे 4 महीने का गर्मी होता है, 4 महीने का ठंडी होता है, 4 महीने का बरसात होता है। लेकिन आग आप लोग अगर क्या देख रहे होंगे, अगर मैं आप सबको बताऊं तो लगभग 10 महीने तो गर्मी ही पड़ती, बरसात तो बिल्कुल खत्म ही हो गई, ठंडी भी क्या, ठंडी सिर्फ 2 ही महीने पड़ती है, जनवरी में पड़ती है बस, खाली जनवरी जनवरी ठंडी का महीने बच गया है। अगर आप इंडिया की, वही तो मैं भारत की अगर हम बात करें तो भारत की भी जो जलवायु है वो परिवर्तित हो रही है। जब आप बचपन में थे, जब आप छोटे थे, ठीक है, आज के 10-12 साल के पहले की अगर मैं बात करूं, जब आप तीसरी चौथी पांचवी क्लास में जब पढ़ रहे थे, उस टाइम देखा होगा कि ठंड पड़ती थी, पानी बहुत बरसता था, ठीक है, गर्मी भी ठीक ठाक, यानी चार महीने की गर्मी होती थी, चार महीने का भैया बरसात होता था, ठीक है, और चार महीने का गर्मी पड़ती थी, ठंडी गर्मी बरसात चार चार महीने होते थे। लेकिन अब क्या हो रहा, अब तो गर्मी ही बढ़ती चली जा रही है। आपने देखा अब तो टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है, यानी क्या हो रहा है कि पचास यानी उन्नीस सौ सत्तर और अस्सी के दशक क्या हुआ कि जो धरती का जो तापमान है वह भैया लगातार बढ़ रहा है और एक वैश्विक मुद्दे में यानी ये खतरनाक हो रहा है, हमारे सामने आया। मानव गतिविधियों ने जलवायु परिवर्तन में महत्वपूर्ण, यानी इंसानों के कारण ही जलवायु का परिवर्तन बढ़ा है, यानी इंसान ही क्या कर रहा है, हर चीज़ का दोहन कर रहा है, जंगल काट रहा है, पेड़ पौधे काट रहा है, सारी इससे बड़ी बड़ी कंपनियां लगा रखी उसने भैया, इतना ज़्यादा गर्मी छोड़ रही हैं गाड़ियाँ जो हैं, गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा गाड़ी हो गई, शहर में एक बार निकलोगे इंसान से ज़्यादा तुमको मोटरसाइकिल और कारें दिखेंगी इस शहरों में, ठीक है, इतना ज़्यादा गाड़ी हो गया है, एक एक घर में भैया चार चार कारें खड़ी हैं। कहने का मतलब अगर मैं आपको बताऊं, अगर एक घर में चार लोग रहते हैं तो चार कार खड़ी है, अगर एक घर में पांच लोग रहते हैं तो पांच कारें खड़ी हैं, दस बारह तो मोटरसाइकिल खड़ी हैं लोगों के पास। ये सब जो मोटरसाइकिल चला रहे हो, जो कार चला रहे हो, इसका प्रदूषण जो हो रहा है कहाँ जाएगा ये सब? इसी कारण भाई ये क्या हो रहा है, जो धरती का टेम्परेचर है वो बहुत बढ़ रहा है, सब गर्म हो जा रहा है। आप वही तो मैंने आपको बताया, आज के पंद्रह बीस साल पहले आप अपनी दादा दादी से पूछना, वो लोग कहते थे ना चार महीने का गर्मी होता है, चार महीने का ठंडी होता है, चार महीने का बरसात होता है। लेकिन अब क्या है, अब तो दस महीने गर्मी ही गर्मी हो रही पड़ रही है लगातार। आप वैसे भी देख रहे हैं तो सिंपल समझो, किताब क्या बताएगी, वह वैसे ही तुम समझ जाओगे सब चेंज हो रहा, सब बदल रहा है। देखा होगा ना, ये सब चीज़ें बदल रही हैं, ये क्या मानव के कारण ही तो हो रहा है। लेकिन यह परिवर्तन पहले की तुलना में कहीं अधिक तीव्र गति से खतरनाक है। जलवायु परिवर्तन को स्थानीय, क्षेत्रीय और बड़े पैमाने पर परिवर्तन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। ये पहले की तुलना में अधिक गति से बढ़ रहा है, यानी जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो धरती का तापमान भैया बढ़ रहा है, ये बहुत तेज गति से बढ़ रहा है पहले की तुलना में। पहले तो अब क्या होगा, इतना मोटरसाइकिल है, इतना हम लोग प्रदूषण करते हैं, इतना बाइक है, रोड पर निकल जाओ तो गाड़ियों का धुआं धुआं भरा पड़ा है। शहरों में एक भी पेड़ नहीं। अगर मैं इस रोहतक शहर की बात करूँ, हरियाणा में अगर अगर आप कहीं दे जाओगे तो अगर गांव छोड़ोगे, जैसे शहर की ओर चलोगे तो एक पेड़ नहीं दिखेगा तुमको शहरों में। दिल्ली मुंबई क्या है, पेड़ पौधे कुछ नहीं है, सब रोड रोड बिल्डिंग बिल्डिंग बन रहा है। क्या होगा, पर्यावरण पूरा हमारा सब खराब हो रहा है, जंगल कट रहे हैं, इससे क्या होगा, हमारा क्लाइमेट तो चेंज हो रहा है धीरे धीरे। ये इंसानों के कारण ही तो सारा हो रहा है कि हमारी जो जलवायु क्या हो रही है, गर्म हो रही है, जो दीर्घकालिक औसत शासन की जलवायु से संबंधित है। तापमान तेजी, प्रसार और प्रभावित करने वाले कारकों में विशेषता से दर्शाता है। तापमान में वृद्धि और इसके परिणाम में होने वाले पर्यावरणीय परिणाम के कारण इसे वैश्विक महत्व का मुद्दा माना।
क्या हो गया है कि तापमान में लगातार क्या हो रही कि बढ़ रहा है, लगातार बढ़ रहा है, और इसके कारण क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन जो है वैश्विक मुद्दा बना हुआ है। अगर मैं बताऊं, जैसे जापान है, चीन है, अमेरिका है, इन लोगों ने क्या किया है, इतना ज़्यादा उद्योग धंधे लगा दिए भैया, इतना ज़्यादा मिल फैक्ट्री लगा रखा है। वो लोग क्या करें, कंपनी में क्या होता है, गर्मी ही तो भरी रहती, यानी अमेरिका अमेरिका ने ना इतना ज़्यादा क्या कर दिया कि कंपनी लगाया, फैक्ट्री लगाया, इन्होंने पूरे तापमान को यानी पूरी दुनिया के टेम्परेचर को क्या कर दिया, ये लोग क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे गर्म कर दें, और इतना ज़्यादा टेम्परेचर गर्म हो गया है कि आज जलवायु परिवर्तन का कारण बन रहा है। यानी क्लाइमेट, यानी जो हमारी जलवायु है, वातावरण जो है वो धीरे धीरे गर्म होती चली जा रही है। यानी जहाँ पर भैया ठंडी पड़ता था वहाँ पर गर्मी पड़ने लग जाएगा। अब मान लो कि हमारे देश में ठंडी नहीं पड़ेगा तो गेहूँ कैसे होगा भाई, ठंडी के महीने में होता है, ठीक है, कैसे होगा? तो वही तो बता रहा हूँ, ये क्या है कि बहुत हानिकारक जलवायु। देखो भैया मौसम बदलता है तो अभी बरस रहा है, दो घंटे बाद धूप निकलेगी, इसको बोलते हैं मौसम। जलवायु का मतलब होता कि तीस साल के बाद, चालीस साल के बाद जब क्लाइमेट चेंज होता है ना तो बहुत भैया खतरनाक होता है। उदाहरण के लिए मैं बता रहा हूँ, जैसे हमारे यहाँ पर क्या होता है कि ठंड के मौसम में गेहूं को बोया जाता है, मान लीजिए नवंबर में गेहूं को बोया जाता है और अप्रैल में काट लिया जाता है। अब मान लो हमारे देश में ठंडी पड़नी बंद हो जाएगी तो गेहूँ होगा नहीं होगा। जो ठंड के मौसम में जो रबी की फसलें बोई जाती हैं वो फसलें हमारी नहीं होंगी तो क्या होगा, हम लोगों के लिए खतरनाक है। अगर इतना ही गर्मी पड़ता रहेगा, आप देख रहे हो कितना गर्मी पड़ रहा है, वैसे भी आप देख रहे हो इतना पसीना सूख नहीं रहा है, वीडियो बनाए जा रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो वही कह रहा हूँ, इतना ज़्यादा गर्मी पड़ रहा है तो इससे क्या होगा, इंसानों का जीवन संभव नहीं होगा, हम लोग रह नहीं पाएंगे आने वाले भविष्य। अभी तो हम लोग जी रहे हैं, मुझे तो लगता है तीस चालीस साल के बाद इंसान ना धरती पर रहेगा नहीं, इतना ज़्यादा प्रदूषण कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। देखिए पर्यावरणीय परिणाम के कारण महत्वपूर्ण मुद्दा, अर्थात इसे महत्वपूर्ण वैश्विक मुद्दा माना गया। यह सीमा पार भी उत्पन्न होती है। जलवायु परिवर्तन राष्ट्र राज्य द्वारा रेखांकित सीमाओं पर ध्यान नहीं करते हैं, यानी जो राष्ट्र हैं, जो राज्य हैं, वो तो जलवायु परिवर्तन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, वो सिर्फ क्या कर रहे हैं, अपना विकास को ही मुद्दा बनाया जाए। हर देश को देखो, हमको डेवलपमेंट करना है, हमको विकास करना है, हर देश देखो, अमेरिका, चीन, जापान, ये सारे लोग तो विकास कर गए, विकसित बन गए, ठीक है, डेवलप कंट्री बन गए। लेकिन जो विकासशील देश हैं वो बेचारे अब विकास सोच रहे हैं तो उनको बोलते हैं तो तुम जलवायु परिवर्तन करवा रहे, तुम्हारे कारण हो रहा है। तो हम लोग क्या है, विकास की अंधी दौर में दौड़ते चले जा रहे हैं, डेवलपमेंट करवाते जा रहे हैं, मिल फैक्ट्रियां लगती चली जा रही हैं और हमारे देश का तापमान, टेम्परेचर, पूरी दुनिया का टेम्परेचर बढ़ता चला जा रहा है। ये हमारे लिए बहुत हानिकारक है, बहुत खतरनाक है, आने वाली पीढ़ियों के लिए ये बहुत खतरनाक होगा भैया, ठीक। आगे देखिए, जीवाश्म ईंधन की खपत में बड़े पैमाने पर कारखाने और बिजली संयंत्रों में मोटर वाहनों और घरों द्वारा अधिक से अधिक कोयला, तेल, प्राकृतिक गैसें जलने से वृद्धि के साथ आर्थिक विकास भी हुआ। अगर देखोगे, अगर प्रेजेंट टाइम में अगर देखोगे तो हम लोग क्या करते हैं, गैस का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, जीवाश्म का बहुत ज़्यादा प्रयोग कर रहे हैं, ईंधनों का बहुत ज़्यादा प्रयोग, यानी हम लोग क्या है, कोयला है, पेट्रोल है, डीजल है, मटिया तेल है, या मटिया तेल को हटा दीजिए तो और जो हमारी गैसें आज घरों में खाना किस पर बनता है, लकड़ी पर किसी के यहाँ खाना बनता है, सब गैस जला रहे हैं, ठीक है, सब गैस जला रहे हैं, ठीक है। और गैस जलाने से क्या हो रहा है, इससे हमारा जो जीवाश्म ईंधन है, ये इससे क्या होगा, आर्थिक विकास तो हुआ, हम लोग डेवलप तो हो गए। हम लोग जो चूल्हे चौके पर खाना बनाते थे, लकड़ी जलाते थे, माचिस फूंक के फूंकनी में फूंकते थे, वो तो बंद हो गया। लेकिन जो गैसों पर हम खाना बना रहे हैं, इससे क्या हो रहा, हमारा आर्थिक तो विकास हुआ, लेकिन इससे कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा बढ़ रही भैया। अरे चूल्हे पर खाना बनता था, स्वादिष्ट खाना था, हाँ अच्छा खाना होता है, लेकिन गैस वाला जो खाना बन रहा है वो हमारे पर्यावरण के लिए भी घातक है, हमारे लिए घातक है। दूसरा, उससे जो सी ओ टू बन रही, कार्बन डाइऑक्साइड, हमारे पर्यावरण के लिए नुकसान है। भैया इंसान को तो गैस वाला खाना, आप मान लीजिए आप कभी गांव जाओ, शहर, अगर आप तुम शहर में रहते हो, कभी गांव जाओ, वहाँ पर चूल्हे पर खाना बनवाओ, उस पर रोटी बनवाओ और उसको खाओ, और तुम अपने शहर वाला खाना जो गैस पे बना है उसको खाओ, दोनों में ज़मीन आसमान का फर्क होगा। दूसरा क्या है, वो तो जो गांव वाला खाना है तो आपको स्वास्थ्यवर्धक भी सही भी लगेगा, लेकिन जो गैस वाला खाना है तुम्हारे स्वास्थ्य को भी खराब करा। आज लोगों के आ, क्या बढ़ रही है, गैस की बीमारी बन रही है, पेट दर्द होता है, या कह सकते हैं मान लीजिए आज तो बहुत ब्लड प्रेशर है, बीपी है, सबका बढ़ रहा है, शहरों के लोगों का मैं ये हाल ऐसा है, मैं अगर बताऊं तो ठीक है। तो दूसरा क्या है, हम जो लोग कोयला है, पेट्रोल है, जीवाश्म है, ईंधन है, डीजल पेट्रोल का जो यूज कर रहे हैं, जो गैसें जला रहे हैं, इससे क्या हो रहा, हाँ इससे भी क्या हो रहा है कि सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड हमारे पर्यावरण में बढ़ रही है, ठीक है। सी ओ टू यानी गैसों का, इससे ग्रीन हाउस का सबसे बड़ा स्रोत है, यानी पृथ्वी पर वायुमंडल में लीकेज विकिरण फंस जाता है, ग्लोबल वार्मिंग का, यानी क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है, हम गैस यूज कर रहे हैं, पेट्रोल यूज कर रहे हैं, कोयला यूज कर रहे हैं, इन सब का सबसे ज़्यादा जब से चलन बढ़ा है तब से क्या हो रहा है कि हमारे वातावरण में सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ी है, जिससे क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस प्रभाव हो रहा है। और ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण क्या हो रहा है कि जलवायु परिवर्तन एक बड़ा इशू बना है। ग्रीन हाउस गैसें यानी सी एच जी के विविध स्रोत हैं, यानी ग्रीन हाउस जो है उस कई कारण है जिसका कारण ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण क्या हो रहा है, हमारी जलवायु परिवर्तन में एक बड़ा इशू है। यानी जलवायु क्या हो रही है भैया, लगातार चेंज हो रही है और हमारे लिए अच्छी बात नहीं है ये, अच्छी है अच्छी अच्छी बात नहीं है। कहने का मतलब ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ रहा है, गाड़ियों का चलन रहा है, वही तो बता रहा हूँ। अब आप देख लीजिए, वही समझ लीजिए भैया कि अब दस महीने तो गर्मी ही पड़ता, दो महीने का ठंडी बचा ही देश में। इसी को बोलते हैं जलवायु परिवर्तन, अगर आसान शब्दों में समझाऊं तो आपको। ठीक, आगे देखिए, जलवायु परिवर्तन विकास पर अद्वितीय पैमाना का बोझा डाल, यानी जलवायु परिवर्तन क्या है कि विकास पर अद्वितीय पैमाना का, यानी बोझा भी बहुत ज़्यादा पड़ा है। इसके प्रभाव पहले से दिखाई दे रहे हैं, जब से आधुनिक वैज्ञानिक प्रमाण दर्शाते हैं कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन से वर्तमान दर को देखते हुए समस्या तेजी से बिगड़ रही है। यानी क्या कर रहे हैं कि वैज्ञानिक बता रहे हैं कि बहुत तेजी से ग्रीन हाउस प्रभाव हो रहा है, जिससे जलवायु परिवर्तन की जो समस्या है वो बहुत तेजी से बढ़ रही है भैया, बहुत तेज से जलवायु परिवर्तन चेंज हो रहा है। जलवायु परिवर्तन कृषि, जलवायु जो परिवर्तन है कृषि, वन की ऊर्जा, तटीय क्षेत्रों सहित कई क्षेत्रों और उत्पादक वातावरण को प्रकाशित करता है। यानी जलवायु जो परिवर्तन है, जैसे हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर है, ऊर्जा का क्षेत्र है, तटीय जो क्षेत्र हैं, कई सारे जो क्षेत्र इनके वातावरण को प्रकाशित करता है। गरीबी और सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी जो यानी ग्रोस डोमेस्टिक जो प्रोडक्ट है, इसके लिए इस तरह के जलवायु परिवर्तन निहितार्थ विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि से बढ़ सकता है। यानी क्या हो रहा है कि गरीबी उन्मूलन भी करना, गरीबी को बचाना है, सतत विकास के जो लक्ष्य हैं, सतत विकास के लक्ष्यों को देखो भाई, गरीबी दूर करना है, भुखमरी दूर करना है, ठीक है, लोगों को रोजगार देना है, डेवलपमेंट और विकास करना है। और विकास में क्या हो रहा है कि ग्रीन हाउस प्रभाव पड़ रहा है, इससे जलवायु परिवर्तन पड़ रहा है, ठीक है। उदाहरण के लिए एक उपसहारा अफ्रीका के प्रमाण देते हुए वर्षा में परिवर्तनशील जो वास्तव में वृद्धि के लिए प्रेरक हैं, जीडीपी भी कम करती है और गरीबी को बढ़ा रही है। क्या हो रहा कि जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, इससे भी क्या हो रहा है कि हमारी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ें बढ़ रही हैं। अब क्या हो रहा है, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा बढ़ी, यानी हम लोग क्या गैसों का बहुत ज़्यादा भैया प्रयोग कर रहे हैं, गैसों का प्रयोग करने से मोटर गाड़ी की संख्या बढ़ गई है। क्या हो रहा है कि गरीबी भी बढ़ती जा रही है। अगर देखोगे लक्ष्य रखा था भैया गरीबी को दूर करना, भुखमरी को दूर करना, लेकिन गरीबी भी नहीं दूर हो पा रही है और ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ने से जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज को भी खतरा पैदा हुआ है। आगे देखिए, गरीबी और सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी के लिए इस तरह के जलवायु परिवर्तन के निहितार्थ विकासशील देशों में संक्षिप्त जनसंख्या वृद्धि बढ़ बढ़ सकते हैं। यानी जीडीपी को बढ़ रही है और सारी चीज़ें देशों का विकासशील हो, विकसित विकास विक, विकासशील देशों में अगर देखोगे तो जनसंख्या बढ़ रही है। उदाहरण के लिए उपसहारा अफ्रीका के प्रमाण देते हुए वर्षा में परिवर्तनशील वृद्धि बता अपेक्षा की जाती है और जीडीपी भी कम हो रही है और गरीबी बढ़ती है। देखो जलवायु परिवर्तन के प्रभाव में शामिल है, यानी जलवायु परिवर्तन क्या है, जिस कारण जलवायु परिवर्तन हो रही है। अब उसके हम पॉइंटों को थोड़ा सा देखते हैं, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए जलवायु परिवर्तन के प्रमुख प्रभाव में शामिल हैं क्या क्या शामिल, देखो स्थानीय औसत तापमान चरम सीमा में वृद्धि, भूमि भूमि और पानी और दाने। क्या स्थानीय तापमान क्या रहा है उसमें जो बहुत जलवायु परिवर्तन से क्या हो रहा है उसका प्रभाव, जो हमारे तापमान है, तापमान बढ़ रहा है और भूमि और पानी इसको समस्या और यानी भूमि पर जो फसल वसल होगी नहीं होगी, ठीक है। आगे देखो, वर्षा प्रतिरूपण में परिवर्तन, यानी जो हर टाइम पर वर्षा टाइम से होती थी, मानसून समय से आता था, वो भी खराब हो गया। मानसून कभी आता कभी नहीं आता है। चार वर्ष चार सा, चार महीने के बारिश होती थी हमारे देश में, अब पानी नहीं बरसता। यानी पानी में भी अगर देखोगे वर्षा प्रतिरूपण में भी इसमें चेंज आया है। इसका आरंभ मौसमी परिवर्तन चरम सीमा, यानी जो वर्ष बरसात का मौसम आता था वो भी कभी आता कभी नहीं आता, उसका भी कोई टाइम फिक्स नहीं रहेगा। बड़े तूफान और उष्णकटिबंधीय चक्रवात की आवृत्ति और यानी अब देखोगे तो बड़े बड़े तूफान ज़्यादा आ रहे हैं। अब क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन के कारण क्या हो रहा है भैया, बड़े बड़े तूफान आ रहे हैं, बड़े बड़े देखा होगा ना, हमारे जो समुद्र है वहाँ पर भी बड़े बड़े तूफान है, चक्रवाती तूफानों की संख्या बड़ी जलवायु परिवर्तन से। आगे पौधे और पानी की सतह पर वापसीकरण से नुकसान, पौधे जो है जो पानी है उनकी जो सतह है उन पर पानी उड़ रहा है, इससे भी काफ़ी नुकसान हो रहा है। ग्लेशियर, जो हमारे ग्लेशियर का मतलब होता है जो बड़े बड़े पहाड़ हैं वहाँ पर जो क्या होता है, जो जो क्या करती बर्फबारी जो हो रही, ग्लेशियर जो जैसे हम बात करेंगे जैसे अंटाले अंटार्कटिका महासागर है वो पूरा क्या है पहाड़ों से भरा पड़ा, वहाँ से क्या हो रहा है, वहाँ की तापमान हमारा गर्म हो रहा, तो वहाँ पर जो बर्फ है बर्फ पिघल रही है और हमारा जो समुद्र जल है, समुद्र जल क्या हो रहा है उसमें बढ़ रहा है और अम्लीय वर्षा में वृद्धि हो रही है। ग्लेशियर पिघलने से करा अम्लीय वर्षा में वृद्धि हो रही है और अम्लीय वर्षा भी क्या हो रही है, जलवायु परिवर्तन का कारण बन रही है। निरंतर गंभीर सूखा और बाढ़ की समस्या, यानी जलवायु परिवर्तन से क्या होगा, निरंतर क्या होगी, गंभीर और बाढ़ की समस्या भी बढ़ सकती है। आगे देखिए, तूफानों में उच्च हवा से अधिक नुकसान आया। क्या होता है कि जब तूफान चलते हैं, ठीक है, ठीक है, जब तूफान बड़े बड़े चलेंगे, चक्रवाती तूफान आएंगे, इससे भी बहुत ज़्यादा हमें नुकसान पहुंचेगा। अलग अलग कीटों, बीमारियों और पानी की आवश्यकता से बाधित फसल कैडर होगा, यानी बहुत ज़्यादा बीमारी फैलेगी या जो हमारी फसल होगी वो बर्बाद होगी, कीटनाशक और कई सारी बीमारियां फैलेंगी और फसल को भी देखेंगे। गर्मी के लहरों के नई बीमारियों का प्रसार, जैसे मलेरिया, यानी जैसे गर्मी ज़्यादा बढ़ेगी तो क्या होगी, गर्मी ज़्यादा बढ़ने से क्या होगा, नई नई बीमारियों का प्रसार होगा, यानी गर्मी की ज़्यादा लहर होगी, गर्मी ज़्यादा होगी तो तापमान गर्म रहेगा तो गर्मी ज़्यादा होगी, इससे क्या होगा, कई सारी जो ऐसी बीमारियां होंगी फैलेंगी, जैसे मलेरिया आदि। पानी की मांग में वृद्धि और पानी की मांग में उपलब्ध, यानी पानी की मांग भी बढ़ रही है और पानी कमी भी हो रही है कई कई जगह पर। इस प्रकार की चीज़ें क्या होंगी, जलवायु परिवर्तन के कारण ये सभी हमें परिवर्तन देखने को मिलेगा। यानी जब हमारा क्या होगा भैया, क्लाइमेट चेंज होगा, तो ये सारे परिवर्तन क्या होंगे, हम सब लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें होंगी। ये सारी चीज़ें भैया अच्छी बात तो नहीं है। देखो 1970 और 80 के दशक में वैश्विक वायुमंडल प्रदूषण और उसके वैश्विक परिणामों अर्थात जलवायु परिवर्तन पर ध्यान दिया। 1970 से लेकर के 1980 तक वैश्विक वायुमंडल में जो चीज़ें प्रदूषण फैला रही हैं उसके चीज़ों को लेकर के जलवायु परिवर्तन पर, यानी 1970 से 1980 के दशक में क्या हुआ, जलवायु परिवर्तन पर बहुत अधिक ध्यान दिया गया।
मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, यानी मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में जलवायु परिवर्तन के मुद्दे को उठाया गया था। यानी सबसे पहले जब पर्यावरण को लेकर के सम्मेलन हुआ था तो उसमें भी जलवायु परिवर्तन के मुद्दे को उठाया गया। ठीक इसी तरह उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में संयुक्त राष्ट्र ने विश्व खाद्य सम्मेलन ने जलवायु परिवर्तन पर एक दबाव के रूप में, यानी जब विश्व खाद्य सम्मेलन हुआ तो वहाँ पर भी जलवायु परिवर्तन को लेकर के चर्चा की गई। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, विश्व मौसम संगठन के गठन का नेतृत्व किया गया। यह संगठन मौजूदा जलवायु मॉडल और साहित्य के अनुसार ग्रीन हाउस के प्रभाव की भविष्यवाणी करने का, यानी अगर हम बोलेंगे तो वैश्विक स्तर पर जो यूनाइटेड नेशन है वह जलवायु परिवर्तन को को लेकर के कई बार सम्मेलन बुला चुका है और जलवायु परिवर्तन ना हो इसको भी लेकर के वो ग्रीन हाउस प्रभाव को रोकने के लिए कई सारे प्रयास कर रहा है या कई सारे कदमों को उठाया जा रहा है। ठीक है, आगे देखिए उन्नीस सौ बानवे में रियो यानी शिखर सम्मेलन जिसे हम बोलते हैं अर्थ सम्मेलन या पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन पर एक सौ चौवन देशों ने हस्ताक्षर किए थे। रियो में जो सम्मेलन किया था उसमें एक सौ चौवन देशों ने भाग लिया था और हस्ताक्षर साइन किए थे कि वो जलवायु परिवर्तन पर काम करेंगे। U N F C C ने जी एच जी को एक स्तर पर स्थिर करने का लक्ष्य, यानी कह सकते हैं कि जी एच को क्या एक स्तर पर लक्ष्य करने का काम किया जो जलवायु प्रणाली के आगे हस्तक्षेप को रोक देगा। इस सम्मेलन के पक्षकारों ने उन्नीस सौ सत्तानवे क्योटो प्रोटोकॉल को भी अपनाया। जो देश इस बात की पुष्टि करते हैं वह देशों के गैसों के उत्सर्जन को बनाए रखने के लिए ग्रीन हाउस प्रभाव को कम करने और उत्सर्जन में व्यापार में क्या करेंगे, संलग्न करने में काम करें। यानी जो देश हैं जो ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ रहा भैया उसको रोकने के लिए काम किया जाएगा। यानी जलवायु परिवर्तन ना हो इसके लिए जितने भी देश हैं जितनी भी कंट्रियां हैं वो तमाम तरह के कदम उठाएं ताकि ग्रीन हाउस प्रभाव को रोका जा सके और क्लाइमेट जो चेंज हो रहा, जो जलवायु परिवर्तन हो रहा, इसको रोकना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इंसानों के लिए, जीवों के लिए, दोनों के लिए हानिकारक है। आगे देखिए क्योटो प्रोटोकॉल के अधिकांश प्रभावित विकसित देशों पर लागू होते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल सामान्य लेकिन विभेदी जिम्मेदारियों के सिद्धांत को अपनाता है। यानी क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, वो सभी जो देश हैं, सभी जो राष्ट्र हैं, उनकी जिम्मेदारियों को फिक्स करता है ताकि सभी राष्ट्र जिम्मेदारी के साथ जलवायु परिवर्तन का जो इशू, जो मुद्दा है उसको सोल्व कर सकें। ठीक है, आगे देखिए यह सिद्धांत उन विकसित देशों की जरूरतों पर जोर देता है। यानी जो एक सिद्धांत है क्योटो प्रोटोकॉल वाला जो सिद्धांत है उन विकासशील देशों की जरूरतों पर ध्यान देता है जिन्हें वैश्विक वैश्विक पर्यावरण समस्या और उनके उच्च आर्थिक धन और उन्नत तकनीकों तकनीकी क्षमता को अपना ऐतिहासिक और वर्तमान योगदान दिया है, जो प्राकृतिक संसाधनों पर बड़े पैमाने पर शोषण के सक्षम है और उन्हें पर्यावरण की सुरक्षा के उपाय में लागू करने में प्रमुख जाने। कह रहे हैं कि जो बड़े बड़े देश हैं, जो विकसित देश हैं, जैसे अमेरिका है, चीन है, जो बड़े बड़े देश हैं, ये जलवायु परिवर्तन पर ज़रूर कंट्रोल करें, क्योंकि इन्होंने सबसे ज़्यादा क्या किया है कि तापमान को गर्म करने में या कह सकते ग्रीन हाउस प्रभाव में सभी लोग ज़्यादा इनका योगदान है। इसलिए जब तक ये बड़े बड़े जो देश हैं, विकसित जो देश हैं, अगर ये जिम्मेदारी लेंगे तो जलवायु परिवर्तन को रोका जा सकता है। इनको जिम्मेदारी लेनी चाहिए, जैसे अमेरिका है, चाइना है, रूस है, फ्रांस है, जर्मनी है, इन सब देशों के बड़े बड़े देश हैं, इनको जिम्मेदारी लेंगे तब हम ग्रीन हाउस प्रभाव को रोक पाएंगे, तब जलवायु परिवर्तन को रोका जा सकता है। इनको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, यानी जो विकसित देश हैं, ठीक है। प्रोटोकॉल के तहत औद्योगिक देशों को अपने जीएच कोई यानी कह सकते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव को कम करना आवश्यक है। जो औद्योगिक देश हैं, जिन जो बड़े बड़े देश हैं जहां पर बड़े बड़े उद्योग धंधे लगे हैं, उन देशों को ग्रीन हाउस प्रभाव को रोकना आवश्यक है। यह उन सिद्धांतों की भी पुष्टि करता है कि विकसित देशों को जलवायु संबंधित अध्ययन और परियोजनाओं के लिए अन्य देशों को प्रौद्योगिकी की आपूर्ति का भुगतान करना है। यानी जैसे मान लीजिए कि बड़े बड़े जो देश हैं वो जलवायु परिवर्तन को रोकें और ग्रीन हाउस प्रभाव को कम करें। अन्य जो देश हैं, जो गरीब देश हैं या कह सकते जो विकासशील देश हैं, उनको भी ग्रीन हाउस प्रभाव रोकने में और जलवायु परिवर्तन रोकने में उनकी भी क्या करें, मदद करें या उनका सहयोग करें, ठीक है। ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये सारी चीज़ें क्या है, जलवायु परिवर्तन, ठीक है। अगला जो पॉइंट रहेगा हमारा, देखिएगा नेक्स्ट हमारा आ रहा है सेवन पॉइंट फोर, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, ठीक है। देखिए देखिएगा क्या रहेगा, देखिए एक मिनट देखिएगा भाई, चलो एक वर्क नहीं कर रहा है, इसको थोड़ा वैसा करना पड़ेगा, तब थोड़ा सा वर्क करेगा। अब देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या है, सामूहिक सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियां क्या हैं। देखो, विश्व इतिहास के किसी भी संकट ने जलवायु परिवर्तन सहित समकालीन वैश्विक पर्यावरणीय संकट के रूप में सरकारों की बढ़ती पारस्परिक निर्भरता और राज्यों के बीच घनिष्ठ सहयोग की आवश्यकता को स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं किया है। क्या कह रहे हैं कि हमने तो जलवायु परिवर्तन का एक इशू बना कि जलवायु परिवर्तन एक वैश्विक मुद्दा है, ठीक है, लेकिन जो पूरी दुनिया में जो देश हैं, ठीक है, वो आपस में सहयोग कैसे करेंगे, वो आपस में काम कैसे करेंगे, इसको लेकर के कोई स्पष्ट नहीं है, ये यही बोल रहे हैं, ठीक है। यानी राष्ट्रों के बीच में, राज्यों के बीच में जो घनिष्ठ संबंध है उसको भी स्पष्ट करने को रूप से स्पष्ट करना जरूरी है। देखो, जलवायु परिवर्तन अगर पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ा मुद्दा है और पूरी दुनिया जब इस, यानी पूरी दुनिया के देश इस पर कदम उठाएंगे तभी साथ आएंगे, तभी हम जलवायु परिवर्तन रोक सकते हैं। इसलिए पूरी दुनिया के जो देश हैं उनको स्पष्ट रूप से उनकी जिम्मेदारियों को निर्धारित किया जाना चाहिए ताकि सभी देश मिलजुल करके जलवायु परिवर्तन को रोक सकें या जलवायु परिवर्तन को कम सकें, यानी उनकी सहयोग को लेकर के स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया है। वह राष्ट्रीय सीमाओं के पार कार्य क्षेत्र में वैश्विक हो रहे हैं और विश्व की जनसंख्या और प्राकृतिक संसाधनों के सभी संपन्न भागों को प्रभावित करें। क्या है कि जो विभिन्न विभिन्न जो देश हैं, जो राष्ट्र हैं, वह वैश्विक लेवल पर वैश्विक लेवल पर पर्यावरण की समस्या या जलवायु परिवर्तन की समस्या जो है, उनकी जो जिम्मेदारियां हैं वह इन्वायरमेंट को लेकर के वह वैश्विक लेवल पर नहीं सोच रहे हैं, बल्कि वह स्थानीय लेवल पर या राष्ट्रीय लेवल पर उन समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। ठीक है, पर्यावरणीय समस्याओं की जटिल प्रकृति का वर्णन वैज्ञानिक अनिश्चित अनिश्चितताओं की महत्वपूर्ण भूमिका से से संबंधित उनके कारकों, प्रभावों, प्रतिक्रियाओं और जटिल प्राकृतिक और सामाजिक मापदंडों के बीच अंतर संबंध को, यानी कह रहे हैं कि जब तक सभी देशों में, जब तक क्या होगा, सभी देशों में समन्वय नहीं होगा, सभी देश मिलजुल कर के काम नहीं करेंगे, तब तक पर्यावरण की समस्या हो या जलवायु परिवर्तन की समस्या हो या ग्रीन हाउस प्रभाव हो, तब तक हम इसको रोक नहीं सकते हैं। सभी देशों को साथ आना बहुत ज़रूरी है और सभी की जो जिम्मेदारी है, सभी लोग कैसे साथ आएंगे, सभी लोग कैसे काम करेंगे, सभी आ, सभी देशों में सहयोग बढ़े, इस पर भी ध्यान देना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, देखिए आज पर्यावरण की समस्या को दूर करने के लिए सभी वैश्विक प्रयास लेकिन सामान्य विभेदी जिम्मेदारियों के सिद्धांत हैं। यानी कह रहे हैं कि आज अगर देखें पर्यावरण की समस्या को दूर करने के लिए वैश्विक स्तर पर क्या हो रहा है, प्रयास तो हो रहा है लेकिन सबकी जो जिम्मेदारियां हैं उनको निर्धारित नहीं किया गया है। इस बात का समर्थन करता है कि वैश्विक पर्यावरणीय समस्या का सामना करने के लिए सभी राज्यों की जिम्मेदारियां उठाने की आवश्यकता है। ठीक है, जो पर्यावरण की समस्या है, जो जलवायु परिवर्तन की समस्या, जो ग्रीन हाउस परिवर्तन की समस्या है, इसमें सभी देशों को सहयोग करने की ज़रूरत है और सभी देशों की जो जिम्मेदारी है वो सभी लोग उठाएं, तभी हम पर्यावरण की समस्या या जलवायु परिवर्तन की समस्या को दूर कर पाएंगे। सभी देश यानी पूरी दुनिया के जितनी देश हैं, सभी कंट्रियां हैं, सभी जब अपनी जिम्मेदारी को मानेंगी तभी जलवायु परिवर्तन को हम कम कर पाएंगे या पर्यावरण को बचा पाएंगे। सभी की जिम्मेदारी उठाने की ज़रूरत है भैया। यह स्वीकार करता है कि विकास के उच्च स्तरों पर वैश्विक पर्यावरण संसाधन जैसे हवा, पानी के घटाव में अधिक योगदान के बीच ऐतिहासिक सहसंबंध है। इसके अनुसार ही जिम्मेदारी को बांटने में सक्षम बनाता है। कह रहे हैं कि सभी देशों के पास जैसे हवा, पानी, ये सभी देशों की ज़रूरत है। इसके इसी इन्हीं दोनों के आधार पर सभी देशों में जिम्मेदारियों को बांटना चाहिए। यानी सभी दुनिया में जितने भी देश हैं उनको जिम्मेदारी दो, तभी हम पर्यावरण की समस्या को दूर कर पाएंगे या ग्रीन हाउस प्रभाव को दूर कर पाएंगे या जलवायु परिवर्तन को कम किया जाए। जब तक सभी देश जिम्मेदारी नहीं उठाएंगे और काम नहीं करेंगे मिलजुल करके, तब तक इसका समाधान नहीं होगा। यह उन विकसित देशों को स्थापित करता है जो पर्यावरणीय पर्यावरण प्रतिबंधों द्वारा बिना रुकावट के लंबे समय तक विकास करने में सक्षम है। यानी उन उन देशों को जरूर सहयोग करना चाहिए, उन देशों को सबसे ज़्यादा आगे आना है जो देश लंबे समय तक बिना किसी प्रतिरोध के लंबे समय तक विकास कर सकते हैं। यानी जो विकसित देश हैं उनको सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी चाहिए कि वो अन्य देशों को साथ लेकर के आएँ और सभी की जिम्मेदारियां फिक्स होनी चाहिए। जितने भी विकासशील देश हैं उनको उनकी जिम्मेदारियां फिक्स होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा पर्यावरण को या जलवायु परिवर्तन में सबसे ज़्यादा योगदान दिया है। अब उन्हें जिम्मेदारी अधिकांश भागों के लेने की आवश्यकता है। जितने भी विकसित देश हैं, क्या है भैया, जितने भी विकसित देश हैं उनको जिम्मेदारी लेने की आवश्यकता है। ठीक है, जैसे चीन है, जापान है, अमेरिका है, फ्रांस है, जर्मनी है, इन सभी देशों को, बड़े-बड़े देशों की जिम्मेदारी लेने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। आगे देखिए, लेकिन देखो सामूहिक विभेदी, सामूहिक विभेदी जिम्मेदारियों के सिद्धांत के उद्भव को स्टॉकहोम सम्मेलन से समझाया जा सकता है। यानी सामूहिक विभेदी यानी सबकी जिम्मेदारी लें। ठीक है, दुनिया में जितने भी देश हैं पर्यावरण को बचाने के लिए सभी को जिम्मेदारी लेनी है। ये नहीं है कि कोई एक राष्ट्र, कोई एक देश वही जिम्मेदारी लेगा, अन्य लोग, सबको जिम्मेदारी लेने की भैया जरूरत है। इसको स्टॉकहोम में जो सम्मेलन हुआ था इसको बताया गया था। यह संयुक्त राष्ट्र या संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का पर्यावरण रक्षा के लिए प्रथम वास्तविक ठोस प्रयास है, जिसमें पर्यावरण और गरीबी की समस्याओं को प्राथमिक लेख प्रस्तुत करता है, जिसे फोरेंसिक रिपोर्ट कहा जाता है। यानी संयुक्त राष्ट्र ने जब स्टॉकहोम में सम्मेलन बना बुलाया था तो पर्यावरण की समस्या को दूर करने के लिए, और पर्यावरण एक बहुत बड़ा इशू है या क्लाइमेट चेंज यानी जिसे हम जलवायु परिवर्तन कर सकते हैं, इसको लेकर के बुलाया गया था, इसके लिए प्रयास किए गए। इसमें अग्रणी दस्तावेजों ने पर्यावरण संरक्षण के प्रति राष्ट्रों में काम करने का, यानी इसमें जितने भी देश हैं वो सभी मिलजुल करके काम करें, इसका समर्थन किया गया। इसने पर्यावरण की मांगों, गरीब राष्ट्रों की आर्थिक विकास की आवश्यकता को संतुलित करने पर जोर दिया। यानी स्टॉकहोम में जो सम्मेलन हुआ था, जो गरीब देश हैं उनमें भी विकास हो, उनमें भी डेवलपमेंट हो, उनमें भी गरीबी को दूर किया जा सके, इसको भी क्या किया गया था, इसके भी आवश्यकता को संतुलित करने पर जोर दिया गया। इसे उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जनेरियो जो सम्मेलन, जिसे हम पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरणीय विकास सम्मेलन के अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के अंदर औपचारिक रूप से प्रदान किया गया। कानूनी शब्दावली में अगर देखूंगा, सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियों का सिद्धांत एक विशेष पर्यावरण संसाधन को संरक्षण की दिशा में दो या दो से अधिक राज्यों के दायित्व साझे का वर्णन करता है। देखो क्या है, ये कह रहे हैं कि पर्यावरण बचाने के लिए जितने भी देश हैं उनका दायित्व क्या है, उनकी जिम्मेदारियों क्या है, उनकी जिम्मेदारियां निर्धारित हो तभी हम पर्यावरण को भैया बचा सकते हैं, तभी हम जलवायु परिवर्तन को रोक सकते हैं। पूरी दुनिया जब इस पर आएगी, जिस सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियों का मतलब क्या होता है, दो या दो से अधिक जो देश हैं, ठीक है, उनके बीच में जो पर्यावरण को बचाने के लिए, जलवायु परिवर्तन को बचाने के लिए, जलवायु परिवर्तन के लिए जो जिम्मेदारियां हैं, दोनों की जिम्मेदारियों को निर्धारित किया जाएगा। जब दो या दो से जो भी अधिक देश हैं, सभी लोग जब जिम्मेदारियों को उठाएंगे तभी हम जलवायु परिवर्तन की समस्या को कम कर पाएंगे। जलवायु परिवर्तन रोकना या ग्रीन हाउस के प्रभाव को रोकना किसी एक या दो देशों की बस की बात नहीं है, यह सभी की सामूहिक जिम्मेदारी है। पूरी दुनिया की सामूहिक जिम्मेदारी है कि राष्ट्र के सभी लो-, देश जितने हैं वो साथ मिलकर के आएं और इसको दूर करने का और पर्यावरण को बचाएं भैया, जलवायु परिवर्तन और ग्रीन हाउस के प्रभाव को रोकने में वह मदद करें। यही पूरा यहाँ पर आपको बताया गया। जैसे ग्लोबल वार्मिंग को बताया गया कि संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा योगदान है, हालांकि इसमें दुनिया की जनसंख्या का केवल चार प्रतिशत भाग है, लेकिन यह वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन का केवल लगभग पच्चीस परसेंट उत्पादन करता है। यानी जैसे अमेरिका है, बड़े-बड़े देश हैं, इनकी जनसंख्या तो कम है, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा उससे, यानी कि यहाँ पर इन्होंने विकास की गति को इतना दिया है कि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा पर्यावरण को हानि किसने पहुंचाई है, जो विकसित देश हैं, जो अमीर देश हैं, जैसे अमेरिका है, चाइना है, फ्रांस है, जर्मनी है, इन लोगों ने सबसे ज़्यादा पर्यावरण का दोहन किया है। और इन लोगों की सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि लोग ग्रीन हाउस प्रभाव को रोकें और ग्रीन हाउस प्रभाव को रोकने में सबसे आगे आएँ ताकि जलवायु परिवर्तन को रोका जा सके। जब तक जितने बड़े-बड़े देश हैं ये साथ नहीं आएंगे तब तक हम जलवायु परिवर्तन को रोक नहीं पाएंगे। इसके लिए हमें समस्या का सामना करना पड़ेगा, यानी इन लोगों को आना पड़ेगा। और ये सभी लोग आकर के जो विकासशील देश हैं, जैसे भारत है, चा-, भारत है, नेपाल है, या छोटे-छोटे जो, जो विकासशील जो देश हैं या छोटे-छोटे जो देश हैं, उन देशों, उन देशों को भी इनको साथ लेकर के चलना पड़ेगा। यानी बड़े देश जो हैं उनको आगे आना पड़ेगा, तभी हम जलवायु परिवर्तन और कह सकते हैं कि पर्यावरण को बचाने में सफल होंगे। ये किसी एक या दो देश की बस की बात नहीं है, सभी की सामूहिक जिम्मेदारी है। ठीक है, आगे देखिएगा, नेक्स्ट हमारा क्या रहेगा, ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट पार्ट जो हमारा आने वाला है ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ा एक मिनट रुकिएगा, यहाँ पर देखिए सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, देखिए विकास सततता और जलवायु परिवर्तन के बीच परस्पर संबंध क्या है। विकास सततता और जलवायु परिवर्तन की अवधारणाओं के बीच विविध संबंध विद्यमान हैं। यानी विकास सततता और जलवायु परिवर्तन के बीच क्या है, कई सारे संबंध हैं। कई देशों में ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव सतत विकास को रोक रहा है। कई देशों में क्या रहा भैया कि जिन देशों में ग्लोबल वार्मिंग हो रही है यानी जलवायु परिवर्तन हो रहा है, वहां पर सतत विकास, सतत विकास को रोक रहा है। यहां तक कि मौजूदा विकास लगभग नष्ट हो रहा है। यहाँ तक कि जो देश डेवलपमेंट करें, आगे बढ़ें, उनमें क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन क्या कर रहा है, उनको नष्ट कर रहा है, उनको कमजोर कर रहा है। आज वास्तविक चुनौतियां अन्य सामाजिक आकांक्षाओं को पूरा करने के साथ साथ पर्यावरणीय संदर्भ में नाटकीय रूप से सुधार करना है। क्या हो रहा कि सभी देश जो हैं वह सतत विकास करें, डेवलपमेंट करें, अपनी चीज़ों को विकास करें, आर्थिक विकास करें। इसमें क्या हो रहा, पर्यावरण क्या हो रहा, सबसे बड़ी समस्या बनती जा रहा है। यानी पर्यावरण का इतना ज़्यादा नुकसान हो गया है कि सभी देशों को जैसे सतत विकास है, इन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने की बजाय जलवायु परिवर्तन पर, क्लाइमेट चेंज पर, यानी कह सकते हैं पर्यावरण पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। यानी जलवायु परिवर्तन या जो पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है या कह सकते हैं जलवायु परिवर्तन हो रहा है, इससे देशों का जो विकास है, जो राष्ट्रीय विकास है, जो सतत विकास है, उसको उससे क्या हो रहा है, वो प्रभावित हो रहा है। यदि हमें जलवायु परिवर्तन को सार्थक रूप से दूर करना है तो विकास संबंधी मामलों में जलवायु परिवर्तन को एकीकृत करने का अतिरिक्त कोई विकल्प नहीं। अगर हमें जलवायु परिवर्तन को रोकना है तो हमें जो डेवलपमेंट है, जो विकास है, सतत विकास है, इसको भी हमें क्या देखकर करना पड़ेगा और एकीकृत करने का कोई, यानी हमें तालमेल बैठाना पड़ेगा। हम डेवलपमेंट भी करके हम पर्यावरण को भी बचा सकें, जलवायु परिवर्तन को भी रोका जा सके और सतत विकास भी हो सके। इसके लिए हमें क्या रोड मैप तैयार करना, रोड मैप तैयार करना पड़ेगा और हमें क्या करना पड़ेगा, इन आ, साथ लेकर के चलना पड़ेगा, इन दोनों को एक साथ काम करना पड़ेगा। स्पर्धा मांगों को पूरा करने के और जलवायु परिवर्तन को दोषपूर्णता को कम करने के लिए समाज का इन संसाधनों की रक्षा करने हेतु अपने प्राकृतिक संसाधनों से अधिक उत्पादन को संतुलित करने की आवश्यकता है। पर्यावरणीय सततता महत्वपूर्ण है, यानी पर्यावरण को बचाने के लिए हमें सभी चीज़ों में सततता यानी समानता लानी पड़ेगी। भाई हमारा आर्थिक विकास भी हो, पर्यावरण भी बचे, क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन भी ना हो, इन चीज़ों को करने के लिए हमें सततता लाने की ज़रूरत है, यानी सभी कामों में एक बराबरी लाने की आवश्यकता है। अगर हम लोग जलवायु परिवर्तन को रोकने जाएंगे और पर्यावरण बचाएंगे तो सतत विकास नहीं हो पाएगा। अगर हम सतत विकास के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे देंगे तो हमारा क्लाइमेट चेंज और जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण की जो समस्या है हम उसको दूर नहीं कर पाएंगे। यानी सभी में एक रूपता लाने की ज़रूरत है। क्या भाई, सभी में एक रूपता यानी विकास यानी डेवलपमेंट और जलवायु परिवर्तन जो है इनको एक साथ लेकर के चलना पड़ेगा, तभी बात बनेगी। ठीक है, अगर हम जलवायु परिवर्तन का बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे तो हमारा डेवलपमेंट रुक जाएगा, अगर हम डेवलपमेंट पर बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे तो क्लाइमेट चेंज और जलवायु परिवर्तन की जो समस्या है वो बढ़ जाएगी। ये दोनों में सततता यानी समानता यानी बराबरी के साथ हमें काम करना पड़ेगा, दोनों को एक साथ लेकर के चलना पड़ेगा। ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। औद्योगिक क्रांति के पश्चात ग्रीन हाउस प्रभाव की अत्यधिक वृद्धि ने लोगों और पर्यावरण के बीच में परिवर्तन, यानी औद्योगिक क्रांति जब से हुई तब से क्या है, ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ा है और जलवायु परिवर्तन बढ़ा है, जिससे लोगों की समस्या में परिवर्तन आया है। दूसरे शब्दों में जलवायु न केवल विकास की प्रक्रिया को प्रभावित करती है बल्कि विकास की दिशा में पृथ्वी की जलवायु को समान रूप से प्रभावित करती है। यानी जो कह सकते हैं कि यहाँ पर देखिएगा, विकास जो है, जो डेवलपमेंट है, लोगों की उन्नति तो करता है, ठीक है, लोगों की प्रगति तो करता है, लेकिन डेवलपमेंट के जरिए कई बार क्या होता है, ग्रीन हाउस प्रभाव या पर्यावरण को भैया नुकसान भी पहुंचता है। क्या होता है, इससे हमारी जो पृथ्वी की जलवायु प्रभावित भी होती है। अप्रभावित को छोड़ करके जलवायु परिवर्तन राष्ट्रों द्वारा प्राप्त विकास प्रगति को पीछे कर देगा और वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों को भलाई के साथ समझौता करना पड़ेगा। यह निश्चित ही पृथ्वी अभूतपूर्व गति से औसतन गर्म हो जाएगी। अगर हम लोग बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट पर ध्यान देंगे और बहुत ज़्यादा सतत विकास को ध्यान में लक्ष्य रखेंगे, अगर दुनिया के जितने भी देश हैं उनकी बात की जा रही है, अगर वो डेवलपमेंट ही करेंगे, मिल फैक्ट्री ही लगाएंगे, कंपनी ही लगाएंगे, तो धरती का तापमान क्या होगा, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आने वाली जो हमारी पीढ़ियां हैं उनके लिए अब जो हमारी धरती होगी, जो हमारा पर्यावरण होगा, वो रहने के लिए सफिशेंट यानी सही नहीं रहेगा। वो इस पर्यावरण में अपना जीवन निर्वाह और अपनी लाइफ को नहीं जी पाएंगे। यानी हमें डेवलपमेंट को और जलवायु परिवर्तन या कार्ब ग्रीन हाउस प्रभाव को, इन दोनों जितनी भी समस्याएं हैं, यानी डेवलपमेंट भी हो और क्लाइमेट चेंज को भी काम हो, दोनों को एक साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। अगर एक पर ध्यान देंगे तो दूसरा छूट जाएगा और दूसरे पर ध्यान देंगे तो वो पहला छूट जाएगा, इसलिए दोनों में बराबरी जरूरी है। विश्व के सबसे गरीब देश ऐसे हैं जो जलवायु परिवर्तन में सबसे अधिक प्रभावित हैं। यानी विश्व के गरीब देश जो हैं उन्हें सबसे ज़्यादा जलवायु परिवर्तन का सामना करना पड़ रहा है। कई देश और कई क्षेत्रों के लिए न केवल आर्थिक विकास बल्कि सामाजिक उपलब्धियां दांव पर है। समुद्र का स्तर जल बढ़ रहा है, बरसात के और पतझड़ के मौसम बदल रहे हैं, वर्षा लगातार परिवर्तनशील और प्रत्याशित होती जा रही है। जलवायु परिवर्तन से क्या हो रहा है भाई, जो गरीब देश हैं इनको ही सबसे ज़्यादा नुकसान का नुकसान हो रहा है। यानी जलवायु परिवर्तन से सबसे ज़्यादा जो गरीब देश हैं इनको ही नुकसान उठाना पड़ रहा है। कई देशों में क्या हो रहा है कि वहाँ पर आर्थिक विकास बल्कि सामाजिक उपलब्धियाँ दांव पर हैं। यानी आर्थिक विकास तो बाद में देखा जाएगा, सबसे पहले वहाँ पर जो सामाजिक समस्या है, जो पर्यावरण की समस्या वो बढ़ गई है। क्योंकि क्या हो रहा है, समुद्र का जल बढ़ रहा है, बरसात वहाँ जो बरसात का मौसम है, जो पतझड़ का मौसम है, वो कभी आता है कभी नहीं आता है। यानी वहाँ पर मौसम परिवर्तित हो रहा, मौसम चेंज हो रहा है, वर्षा में लगातार परिवर्तन हो रहा है, फसलें मुरझा रही हैं। कई कई जगह पर जहां फसलें अच्छी होती फसलें मुरझा रही हैं, कहीं कहीं पर जहां बाढ़ नहीं है तो वह वहाँ वहाँ पर बाढ़ की समस्या बह रही है। मलेरिया जैसे नए नए रोग बढ़ रहे हैं, उष्णकटिबंधीय बीमारियां उत्तर में फैल रही हैं, बाढ़ की समस्या बन रही है। आगे चल करके अर्थात भविष्य में शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में कई विकासशील देशों में पानी की स्थिति और खराब हो सकती है। बड़ी संख्या में लोगों के समुद्र के स्तर में वृद्धि होने से क्या हो, समुद्र का जब बढ़ेगा, जल बढ़ेगा, ग्रीन कह सकते हैं जलवायु परिवर्तन से समुद्र का जल लगातार बढ़ रहा है। यानी जब से ग्लेशियर पिघल रहे हैं समुद्र का जल बढ़ेगा, और जो लोग समुद्र के किनारे रह रहे हैं समुद्र का जल बढ़ेगा तो लोग नहीं रह पाएंगे, उनको वहां से जाना पड़ेगा। इसमें अकेले केवल बांग्लादेश में सौ लाख लोग शामिल हैं जो संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र निचले स्तर पर द्वीप में रहे बसे हुए हैं। कह रहे हैं कि जलवायु परिवर्तन जो है उससे क्या है भाई, इस प्रकार की समस्याएँ खड़ी होंगी। अगर हम विकास को ध्यान देंगे तो जलवायु परिवर्तन से, क्लाइमेट चेंज से, पर्यावरण से इतने सारे हमें क्या है नुकसान होंगे। एक देश के वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन की मात्रा मुख्य रूप से उसकी अर्थव्यवस्था के आकार, उसके औद्योगिक स्तर और प्रकृति और उसकी ऊर्जा खपत पर निर्भर करता है। कह रहे हैं कि कोई भी देश जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है बताता है कि वो देश कितना डेवलप है, कितना काम कर रहा है, या वहाँ पर उत्पादन प्रोडक्शन कितना। जो देश में, जिस देश में ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्री होंगी, वहाँ पर ज़्यादा उत्पादन होगा। जो देश बहुत तेज़ी से गति विकास करेगा वहाँ पर उतना ही ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी या उतना ज़्यादा ही जलवायु परिवर्तन का और पर्यावरण को सबसे ज़्यादा वही देश नुकसान पहुँचाएगा। ठीक है, इस आधार पे भले ही विकासशील देशों में विश्व की जनसंख्या का अधिकांश मान, जो विकासशील देश हैं उनमें जनसंख्या सबसे ज़्यादा रहती है। विकासशील देशों के पास लोगों की संख्या तो ज़्यादा है, लेकिन औद्योगिक उत्पादन और ऊर्जा की खपत प्रति व्यक्ति अपेक्षाकृत कम है। यानी जो गरीब देश हैं उनमें संख्या तो बहुत ज़्यादा, लोग तो बहुत ज़्यादा रहते हैं, लेकिन वहाँ पर ऊर्जा की खपत कम है। वो गरीब लोग हैं, उनके पास ना तो पानी है न बिजली की समस्या है, यानी वो लोग ऊर्जा के संसाधनों का कम से कम ही। जो विकसित देश हैं जैसे अमेरिका है, फ्रांस है, चीन है, जर्म-, जर्मनी, इटली है, यहाँ की जनसंख्या कम है, लेकिन ये लोग क्या करते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव ज़्यादा कर रहे हैं, डेवलपमेंट, यहाँ पर मिल फैक्ट्री ज़्यादा है, कंपनी ज़्यादा है, ये लोग संसाधनों का बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस प्रभाव या जलवायु परिवर्तन का कारण बना। इसमें गरीब जो देश हैं उनको समस्या का सामना करना, उन लोगों के पास तो भैया चीज़ें ही नहीं है, वो ज़्यादा डेवलप ही नहीं है, वो पर्यावरण के प्रदूषण नहीं कर सकते जलवायु परिवर्तन के कारण, लेकिन उनको भुगतना पड़ रहा है सबसे ज़्यादा। ठीक है, आगे देखिए क्या रहेगा नेक्स्ट, देखिएगा यहाँ पर जो हमारा रहेगा, ठीक है, ये भी अभी देखो, सामूहिक लेकिन विभेदी जिम्मेदारियों के सिद्धांत के अनुसार विकसित देश अब तक जीएचजी के सबसे बड़े उत्सर्जक देश रहे हैं। अब जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के लिए मुख्य जिम्मेदारी स्वीकार करनी चाहिए। यानी जो डेवलप कंट्रियां हैं, जो विकसित कंट्रियां हैं, उनको ग्रीन हाउस प्रभाव की जिम्मेदारी लेनी चाहिए और उन्हें ग्रीन हाउस प्रभाव को रोकना चाहिए, क्योंकि उन्हीं देशों ने सबसे ज़्यादा विकास किया है, सबसे ज़्यादा डेवलप किया है। जो देश जितना ज़्यादा विकास करेगा, डेवलप करेगा, वो इतना ही ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा और ग्रीन हाउस प्रभाव पड़ेगा और हमारे जलवायु परिवर्तन होगा। यानी उन लोगों को सबसे पहले जिम्मेदारी लेनी चाहिए। वैश्विक पर्यावरण पर विकसित समाजों ने जो बोझा डाला है उसे महत्वहीन कटौती करने की आवश्यकता है। ठीक है, उसको क्या है, कटौती करने की आवश्यकता है, जिसके लिए स्थापित रूप से उत्पादन, खपत, ऊर्जा, परिवहन, निर्माण, कृषि सहित प्रमुख आर्थिक क्षेत्रों में आकस्मिक परिवर्तन की आवश्यकता है। यानी जो डेवलप कंट्रियां हैं वो सभी चीज़ों में परिवर्तन करें या चेंज करें, उनके वहाँ पर ऊर्जा की खपत है, परिवहन की खपत है, निर्माण है, या जितने भी आर्थिक क्षेत्र हैं उनको थोड़ा कम करें ताकि पर्यावरण को भैया कम से कम नुकसान हो, ग्रीन हाउस कार्बन डाइऑक्साइड को कम से कम लोग देश छोड़ें ताकि जलवायु परिवर्तन ना हो। अगर जलवायु परिवर्तन होगा तो हमारे यहाँ पर्यावरण के लिए सही नहीं रहेगा, लोगों के लिए सही नहीं रहेगा, ठीक है, कि वो परिवर्तन सही नहीं रहेगा। देखो अप, अपीकरण, अनुकूलन और प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी का परियोजना के इस तहत होना चाहिए, इसके लिए अनुमति दें। यही कारण है कि विकासशील देशों के लिए अतिरिक्त वित्तीय प्रवाह अधिक महत्वपूर्ण है। यानी जो विकासशील देश हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा वित्तीय सहायता दी जाए या ज़्यादा से ज़्यादा लाभ दी जाए ताकि वो लोग भी थोड़ा बहुत डेवलपमेंट कर सकें, और जो लोग डेवलप कंट्रियां हैं वो थोड़ा कम करें ताकि ग्रीन हाउस प्रभाव या कार्बन डाइऑक्साइड कम छोड़ें और जलवायु परिवर्तन का जलवायु परिवर्तन की जो समस्या है उसको कम किया जा सके। विकासशील देशों को भी, भी विकसित देशों में कम कार्बन वृद्धि के लिए परिवर्तन को बढ़ावा देना चाहिए। यानी जो विकसित देश हैं, ठीक है, उनको विकासशील देशों में कहना चाहिए कि वो लोग भी कार्बन उत्सर्जन जो है उसमें कम करें। पूंजी लगाने अर्थात वित्तीय की आवश्यकता है। चुनौती को पूरा करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय दोनों के लिए प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ऊर्जा प्रबंधन, शहरीकरण, समाजीकरण, सुरक्षा जाल, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान, तकनीकी अनुसंधान शरीर में मौलिक परिवर्तन, ज्ञात व्यवसायियों से बेहतर उपयोग करने की आवश्यकता है। यानी जो विकासशील हैं देश हैं उनको क्या है, सभी चीज़ों को सही ढंग से यूज करें, सभी चीज़ों का सही ढंग से प्रयोग करें। विकासशील जो देश हैं अगर वो डेवलप करना चाहते हैं, अगर विकसित होना चाहते हैं तो पर्यावरण पर भी ध्यान दें, ग्रीन हाउस प्रभाव ना हो, कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम छोड़ी जाए, इस चीज़ों पर ध्यान दें और विकास की प्रगति के लोग आगे बढ़ सकें। यानी यहाँ ये पूरा चैप्टर ये हमें बताता है, अगर लास्ट में अगर मैं बोलूँ, ये चैप्टर ये बताता है, कह रहा है कि जलवायु परिवर्तन हो रहा है और डेवलपमेंट। भैया देखो, जलवायु परिवर्तन को हमें बचाना है और विकास भी हमें करना है, यानी डेवलप भी करना है जलवायु, यानी हमें जलवायु परिवर्तन और विकास में सततता यानी समानता दोनों को बराबरी साथ लेकर के चलना पड़ेगा। अगर हम जलवायु परिवर्तन को नहीं रोकेंगे और डेवलपमेंट करते जाएंगे तो ये सही नहीं रहेगा, ये पर्यावरण के लिए खतरनाक है और सतत विकास आने वाली पीढ़ियों के लिए खतरनाक होगा। ठीक है, अगर हम पर्यावरण पर बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे तो हम हम क्या होगा, हम क्या होगा कि अगर हम पर्यावरण पर हमारा डेवलप नहीं होगा तो हमारे लिए गरीबी बढ़ेगी, भूख नहीं बढ़ेगी, यानी ये समस्या बनेगी। यानी दोनों चीज़ों को हमें साथ लेकर के चलने की ज़रूरत है। अगर हम दोनों चीज़ों को साथ लेकर चलेंगे तो यह मानव जाति के लिए अच्छा होगा और विश्व के लिए अच्छा होगा और सभी राष्ट्रों के लिए भलाई का काम होगा। यानी हमें डेवलपमेंट यानी विकास को भी और जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज को भी, दोनों को साथ यानी पर्यावरण को भी बचाना है, विकास भी करना है, दोनों को साथ लेकर के चलने की ज़रूरत है। अगर हम दोनों चीज़ों को साथ लेकर के चलेंगे तब हमारे लिए ये बेहतर रहेगा, तब हमारे लिए ये अच्छा रहेगा। ये पूरा चैप्टर था, ये चैप्टर नंबर जो आपका था सेवन, ठीक है। इसको आप अगर आपको समझ में नहीं आया है तो दोबारा सुन लीजिएगा, मैंने बहुत ईजी वे में आपको समझाने की कोशिश की। और आप सबसे एक ही मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। जो मैं आपको बताता हूँ, जो मैं आपको पढ़ाता हूँ, आपके समझ में आता है या नहीं आता है मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much.